तो दोस्तों अगर आपका YouTube channel monetise हो चुका है और आपने सौ डॉलर कंप्लीट कर लिया है तो सौ डॉलर कंप्लीट करने के बाद आपको Google Adsense में अपना bank account को ऐड करना पड़ता है। और जब तक आप यहाँ पे bank account को ऐड नहीं कीजिएगा आपका जो पेमेंट है वो आपके bank account में नहीं आता है। और bank account ऐड करने से पहले आपको स्विफ्ट कोड की जरूरत पड़ती है और वो स्विफ्ट कोड कहाँ से निकाल सकते हैं, कैसे bank account को ऐड कीजिएगा, वो प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। ये दोस्तों मेरा सेकंड चैनल है, इसलिए मैं आपको पूरा एक्सपीरियंस के साथ बताने वाला हूं कि क्या प्रोसेस कंप्लीट कीजिएगा जिससे आपको सबसे जल्दी पेमेंट आपके bank account में मिलेगा और कौन सा स्विफ्ट कोड डालिएगा जिससे आपका प्रोसेस काफी जल्दी यहाँ पे कंप्लीट होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
तो सबसे पहले आपको YouTube को ओपन करके लॉगिन के प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है। Then ऊपर में प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और प्रोफाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने चैनल को स्विच करना है। तो यहाँ पे स्विच वाला ऑप्शन मिलेगा और नीचे में YouTube स्टूडियो वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे YouTube स्टूडियो में ओपन हो जाइएगा। ओपन होने के बाद होम स्क्रीन इस प्रकार का देखने को मिल जाएगा। अब आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखें तो लेफ्ट साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएंगे और वहीं पे नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा अर्न का, इस अर्न वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अर्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे शो हो जाता है और then right side में एक ऑप्शन मिलेगा गेटिंग पेड का। गेटिंग पेड में लिखा हुआ है provide a form of payment complete in AdSense, बोला आपको यहाँ पे पेमेंट के लिए फॉर्म को फिलअप करना है। तो फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको स्विफ्ट कोड यहाँ पे निकाल के रख लेना है। तो स्विफ्ट कोड कैसे निकाल सकते हैं, इसके लिए आपको एक वेबसाइट को ओपन कर लेना है। सबसे पहले सर्च करना है स्विफ्ट कोड और स्विफ्ट कोड सर्च करने के बाद आपको नीचे में जाना है और नीचे में जाना एक वेबसाइट मिलेगा W W I F C Swift codes dot com, इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो चलिए इस पर क्लिक करता हूं। इस वेबसाइट के थ्रू आप इंटरनेशनल जितने भी बैंक है उसका भी स्विफ्ट कोड निकाल सकते हैं। कंट्री का ऑप्शन यहाँ पे देखने मिलेगा। सबसे पहले कंट्री आपको इंडिया चूज कर लेना है, then select bank में जाना है और अपना बैंक को यहाँ पे चूज कर लेना है। ये करने के बाद स्टेट का ऑप्शन मिलेगा, अपना स्टेट को यहाँ पे चूज कर लेना है। Then यहाँ पे सिटी का ऑप्शन मिलेगा, सिटी चूज कर लेना है। तो आपके स्टेट में अगर जितने सिटी में स्विफ्ट कोड होगा वो टोटल शो हो जाएगा। तो आपके सिटी से नज़दीक जो सिटी है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ब्रांच नेम ऑप्शन मिलेगा, इसमें अपना ब्रांच को यहाँ पे डाल लेना है। तो नज़दीक का जो भी ब्रांच होगा उसका स्विफ्ट कोड आपको इलेवन डिजिट का ऊपर में देखने को मिल जाएगा, जिसको बी आई सी कोड भी बोलते हैं। उसका एड्रेस भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इस एड्रेस को आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये इलेवन डिजिट के स्विफ्ट कोड को आप यहाँ पे कहीं पे लिख के रख लें।
और भी अगर आपको स्विफ्ट कोड निकालना है तो आप अपने स्टेट के कोई भी स्विफ्ट कोड डाल सकते हैं, चाहे आपका स्टेट में कहीं का भी हो, तो सभी में आपका जो पेमेंट है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। और नज़दीक का डालिएगा, जहाँ पे कम वहाँ पे रश रहता है तो जल्दी पेमेंट आएगा। तो आपको क्या करना है, अब yt studio में जाके कंप्लीट इन AdSense पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद AdSense में आप चले जाइएगा और AdSense में जाने में होम स्क्रीन इस प्रकार का मिलेगा। अगर आपने यहाँ पे अपना जो सबमिट टैक्स फॉर्म नहीं फिलअप किया, इससे रिलेटेड वीडियो बनाया है तो उस वीडियो को भी आप देख लीजिएगा। Then दोस्तों नीचे में जाइएगा तो नीचे में जाने के बाद लेफ्ट में एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट का, पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then payment information पे टैप कर देना है। पेमेंट इन्फॉर्मेशन पे जैसे आप यहाँ पे टैप कीजिएगा, टैप करने के बाद पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा जिसमें bank account अपडेट करने के लिए रेड में आपको मार्क देखने मिलेगा। या नीचे में आप जाइएगा तो how you get paid वाला ऑप्शन मिलेगा और नीचे में आपको ऐड पेमेंट मेथड वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अपना name of bank account, bank में आपका जो नाम है वो फिलअप करना है, बैंक का नाम डालना है, बैंक का I F S C code fill up कर लेना है, स्विफ्ट बी आई सी code जो इलेवन डिजिट का वो फिलअप करना है, अकाउंट नंबर डालना है और bank account नंबर को फिर से दोबारा आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है। तो ये टोटल प्रोसेस को मैं यहाँ पे कंप्लीट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पूरा फिलअप कर लिया है और फिलअप करने के बाद आपको नीचे में जाना है और एक ऑप्शन मिलेगा set as primary payment method. अगर इस पर क्लिक करते हैं तो इसी bank account में आपका पेमेंट आएगा। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके Save पे क्लिक कर देना है और Save पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो ये bank account आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और भी अगर bank account ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे bank account को ऐड कर सकते हैं। मैनेज पेमेंट मेथड पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा जो भी bank account ऐड है वो अगर आपको एडिट करना, रिमूव करना कर सकते हैं और दूसरा bank account ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे ऐड करके प्राइमरी में डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे yt studio में जाइएगा तो अभी भी ये आपको कंप्लीट इन AdSense वाला ऑप्शन शो होगा। तो आपको क्या करना है, yt studio का एक बार रिफ्रेश कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ और रिफ्रेश जैसे आप यहाँ पे कीजिएगा तो आप यहाँ पे देखिएगा ये यहाँ पे कंप्लीटेड बताएगा और आपका जो bank account है वो Google Adsense में ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं।